हेलो फ्रेंड, मैं सुरभि। तो आज मैं आप लोगों से S K nursery शेयर करूंगी और जैसा कि जो जाते होंगे इस नर्सरी में उनको पता होगा कि कौन ये कहाँ पर है, और जो नहीं जानते हैं उनके लिए बता दूं, ये जस्ट खुशबू नर्सरी के बगल में है। यानी पहले kamlesh nursery है, उसके बाद खुशबू नर्सरी, उसके बाद से ये S K nursery है। तो फर्स्ट में उधर अच्छे धाम की तरफ से आते हुए इन्हीं का नर्सरी पड़ता है। और इनके यहाँ क्या-क्या कलेक्शन है जो कि आप ले जा सकते हैं। और कहा जाए तो विंटर फ्लावरिंग प्लांट अभी ही ग्रो हो रहे हैं, और जैसा कि पहले बारिश हुआ, बहुत ठंड हुआ, तो एक मायने में देखा जाए तो विंटर फ्लावरिंग प्लांट का एंजॉय करने का भी टाइम है। तो कहा जाए तो जो बसंत ऋतु में जो खूबसूरत फूल खिलते हैं वो इस टाइम आप यहाँ से ले जा सकते हैं। तो आइए देखिए क्या-क्या प्राइस है और इनके यहाँ क्या-क्या कलेक्शन है। तो कुछ इनके parmanent प्लांट है, कुछ इनके सीजनल है, कुछ indoor प्लांट है, और जो भी है उसकी ग्रोथ के साथ मैं शेयर करूँगी। तो वीडियो पसंद आती हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है। तो आइए देखिए कौन-कौन से इनके पास कलेक्शन है और उसकी क्या प्राइस है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों से शेयर भी कर दूंगी कि कौन से प्लांट आप ले जाइएगा इस टाइम और कौन से प्लांट अभी ले जाना बेकार है। तो देखिए सबसे पहले इनके यहाँ से सकुलेंट बहुत खूबसूरत कलेक्शन है इनके पास। जैसे ये स्ट्रिंग ऑफ पर्ल है, सीडम की वेराइटी है, वेरीगेटेड बेबी सनरोज है, सब इनके फिफ्टी रुपीज़ पॉली बैग में है। और बेबी सनरोज जो इनके पॉट में लगे हुए हैं, जो इनके पॉट में लगे हैं वो हंड्रेड रुपीज़ में ले जा सकते। देखिए बहुत खूबसूरत ये सीडम है। तो मैं भी यहाँ से ये ये स्ट्रिंग अब बनाना लेके आई थी, तो आप लोगों से शेयर किया हुआ था। अच्छा है, बहुत अच्छा कलेक्शन है सकुलेंट का। तो जो परफेक्ट है सकुलेंट में वो अभी लगा सकते हैं। और जो परफेक्ट वाले जो होते हैं, जो सकुलेंट के शौकीन होते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा है ये। बहुत इसी टाइम बहुत सुंदर कलेक्शन दिखने को मिलते हैं। तो आप इस टाइम ये सारे जो आपके पास ना हो वो कलेक्शन ऐड कर सकते हैं। देख ही सकते हैं काफ़ी हेल्दी प्लांट है, पॉट में भी और पॉली बैग में भी। इसके अलावा इनके पास पॉट का तो बहुत सुंदर कलेक्शन रहता ही है, सेरेमिक पॉट का। इनके यहाँ आपको मिट्टी के पॉट, प्लास्टिक के पॉट, पॉट सभी मिल जाएंगे। और देखिए अभी इसी टाइम आपको आइस फ्लावर खिलने को मिलेंगे, तो आप इस टाइम आइस फ्लावर भी ले जा सकते हैं। जितने भी मैं सीजनल प्लांट आपको दिखा रही हूँ, देखिए ये मल्टी कलर में बर्मीना वगैरह है, डॉग फ्लावर है, केल है, ये सारे ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ में है। और देखिए बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर के आपको यहाँ केल मिल जाएंगे। तो इसमें बीज बनते हैं केल में, तो आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। और नेक्स्ट नेक्स्ट टाइम जैसे कि जुलाई और अगस्त के टाइम में सीड से ग्रो कर सकते हैं। डेजी तो ज़रूर लगाइएगा। देखिए तो कहा जाए तो बसंत ऋतु का बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। तो बसंत ऋतु जैसे कि फरवरी से स्टार्ट हो जाता है और मार्च तक रहता है। कहा जाए तो अप्रैल तक ठंडक बनी रहती है। और गजेनिया तो बहुत हार्डी प्लांट है, तो गजेनिया के प्लांट आप अभी भी ले जा सकते हैं, कैलेंडुला भी लगा सकते हैं। तो ये सब लॉन्ग लास्टिंग फ्लावरिंग प्लांट है, तीन चार महीने तो आप आराम से इन्हें इंजॉय कर सकते हैं। तो ये सारे ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ में है और ये सारे देख ही सकते हैं डबल पेटल में है। और इनके पास डॉग फ्लावर के बहुत सुंदर सुंदर कलर थे और बहुत भरा हुआ प्लांट आपको डॉग फ्लावर का यहाँ ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाएगा। देखिए कितना प्यारा कलर है, बहुत सुंदर ये अलग कलर लग रहा था, डबल शेड में ये कलर लग रहा था। प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी है इनके यहाँ। और देखिए तो डॉग फ्लावर ऐसा है फ्लावरिंग प्लांट है कि बहुत दिनों तक ये फ्लावरिंग करता है और इसमें बहुत सारे सीड बनते हैं और जहाँ जहाँ सीड इसके गिराइएगा वहीं बहुत इजी से ये मैरीगोल्ड की तरह ये ग्रो हो जाता है। और देखिए बहुत सुंदर लगता है केल। केल की एक एक भी आप प्लांट लगा लेते हैं तो आपके गार्डन में चार चांद लग जाते हैं। और प्राइम रोज़ है, प्राइम रोज़ शायद इनके पॉट में आ, कुछ एटी एटी रुपीज़ में है और पॉली बैग में फिफ्टी रुपीज़ में है और भरा हुआ है, नॉर्मल गार्डन सॉइल में लगा हुआ है। तो प्राइम रोज़ जिसके यहाँ कम धूप आती हो वो लगा सकते हैं। बालको बालकोनी एरिया में जहाँ छन छन की धूप आती है वहाँ आप रख सकते सकते हैं। बोनसाई भी है। और देखिए ये केल किसी भी नर्सरी में देखने को नहीं मिलेगा, बहुत ही डिफरेंट बहुत खूबसूरत ये केल है। लेकिन हाँ ये पॉट में लगे हुए हैं, पॉली बैग में नहीं ये मिल पाएंगे आपको। तो बहुत लोग पॉली बैग वाला लेना चाहते हैं क्योंकि उनके पास ऑलरेडी पॉट रहता है, तो पॉट का कोई ऑप्शंस नहीं है। ये वाला केल पॉली बैग में नहीं है। तो बहुत प्यारा कलेक्शन है। और देखिए इनके यहाँ parmanent प्लांट भी बहुत सारे हैं, लेकिन हाँ जैसे कि अभी डोरमेंसी में गया हुआ है तो अभी इनकी पत्तियाँ गिरी हुई है, पीछे रखे हुए हैं, नीचे साइड भी इनकी नर्सरी है। और ये आप इनके थर्टी फाइव में इनके डहेलिया ले जा सकते हैं पॉली बैग वाला। और कुछ देखिए ये फ्लेम वाइन है, तो फ्लेम वाइन इनके पास कम ही प्लांट है। ये मेरे को टू हंड्रेड रुपीज़ में है फ्लेम वाइन, पूछ लीजिएगा दाम, क्योंकि दाम मैंने पूछा नहीं। kamlesh nursery में तो ये टू हंड्रेड में था, आप इनसे पूछ लीजिएगा, भरा हुआ प्लांट है। तो अभी टाइम आ रहा है, आप इसे मार्च तक लगाइएगा क्योंकि अभी तो बहुत ठंड हो रही है, बारिश भी हो जा रही है। तो ये parmanent प्लांट है, बहुत खूबसूरत वाइन है। और अगर ले जाना चाहते हैं तो अभी भी ले जा सकते हैं क्योंकि प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। वैसे भी हम प्लांट ले जाते हैं तो कुछ दिन अपने गार्डन में रखते हैं, फिर लगाते हैं। और डेंथस तो ज़रूर ले जाइएगा, ये भी ट्वेंटी रुपीज़ में parmanent प्लांट है। और इधर इनके सारे पॉट में लगे हुए डैंथस हैं, कुछ इनके ये पुदीना है। पुदीना आप यहाँ से थर्टी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। पुदीना अभी टाइम आ रहा है, गर्मियों के दिन में पुदीना बहुत अच्छी तरह से ग्रो होते हैं, तो पुदीना ज़रूर लगाइएगा। छोटे से कंटेनर में भी पुदीना ग्रो हो जाता है। तो कुछ छोटे मोटे हर्बल प्लांट रहने चाहिए। और ये सारे फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में आपको ये parmanent प्लांट मिल जाएंगे। ये कलकत्ते वाली वेराइटी है। इनके यहाँ जितने भी indoor प्लांट आपको मिलेगा वो कलकत्ते वाली वेराइटी मिलेगी, यानी ब्लैक सॉइल वाले मिलेंगे। तो ज़्यादातर नर्सरियाँ सीजनल प्लांट से ही भरा हुआ है। ये इनके पाम है जो कि हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्ट है और उसके बाद जितने बड़ा प्लांट है, जितना बड़ा पॉट है उस पर डिपेंड है, लेकिन हंड्रेड रुपीज़ वाला भी प्लांट काफ़ी हेल्दी है।
हंड्रेड है। और ये पाम भी? हाँ? हंड्रेड।
और ये गोल्डन साइफस है और वेरीगेटेड वाला है, ये आप हंड्रेड रुपीज़ में ले जा सकते हैं।
हंड्रेड।
काफ़ी बुशी प्लांट है और सब ब्लैक सॉइल में लगे हैं, कलकत्ते वाली वेराइटी है।
ये हंड्रेड है। ये कलकत्ते वाली वैरायटी है ना?
और ये हंड्रेड रुपीज़ में आपके ये क्रिसमस ट्री है और बड़ा वाला टू हंड्रेड में है।
हंड्रेड। ठीक है।
तो इनके यहाँ indoor प्लांट का काफ़ी अच्छा कलेक्शन है, आप अंदर जाके ज़रूर देखिएगा। parmanent कोई मुझसे पूछ रहा था कि parmanent प्लांट है कि नहीं, तो parmanent प्लांट इनके यहाँ सारे मिल जाएंगे। ये नीचे की तरफ रखे हुए हैं और इनके यहाँ पॉट में लगे जितने भी आ, आ, ये विंटर फ्लावरिंग प्लांट है, आ, ये आपको वहाँ फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएगा, जिसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी है।
सब फिफ्टी में है पॉट वाले। ये जितने भी हैं ये फिफ्टी फिफ्टी में है पॉट के साथ है।
नॉर्मल गार्डन सॉइल में लगा हुआ ये सारे आपको जैसे कि सालबिया हुआ, कैलेंडुला हुआ, आपको सब फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। सिनेरिया हुआ, ये बहुत बड़े एट एट इंच के पॉट में लगा हुआ जो कि आप एटी रुपीज़ में ले जा सकते हैं।
एटी।
ये सब आपको जितने पॉट में लगे हुए हैं सिक्स इंच के, ये आप फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। तो गजेनिया वगैरह हुआ तो बहुत दिनों तक ये फ्लावरिंग करता है और कहा जाए तो parmanent प्लांट है, इसमें भी सूखने के बाद बीज भी बनते हैं, बीज जहाँ गिरते हैं वहीं ग्रो हो जाते हैं। तो अभी आप इन्हें ख़रीद के ले जा सकते हैं क्योंकि अभी ही ये टाइम है जिनकी खूबसूरती निखर के आती है। पूरे विंटर तो ठंड बारिश में हमने इसका मज़ा नहीं लिए, क्योंकि मैंने भी अपने गार्डन में बहुत सारे प्लांट लगाए हुए हैं जो कि अब खिलना स्टार्ट हुए हैं। रेनुकुलस है जो कि पॉट में लगा लगाया हुआ आप एटी रुपीज़ में ले जा सकते हैं। parmanent प्लांट का बहुत अच्छा कलेक्शन है, स्पेशली सकुलेंट तो ज़रूर ले जाइएगा। कुछ ऐसे यूनिक सकुलेंट है इनके पास जो कि और किसी नर्सरी में नहीं है, इन्हीं के पास है और भरा हुआ प्लांट है। तो सकुलेंट ले जाइए, क्रिसमस ट्री ले जाइए हंड्रेड वाला, और parmanent प्लांट जितने भी हैं इनके बहुत अच्छे हैं, तो वहाँ आप विजिट कर सकते हैं। बहुत अच्छा कलेक्शन है और जैसा कि सीजनल प्लांट और नर्सरियों में सेम है, सकुलेंट के दाम भी सेम है, तो एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा। phone number वगैरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इनका दे दूँगी। Thank you.